तो दोस्तो, दिर्मिक्राश की चैनल पर के आपका सुलत है दोसको जैसे पिछ लिखी वीडियो सुम्में आपको दिखाया अब फोतोउ शूप में हम हम टूल्स क्या होते हैं और फोटो को कैसे ओपन करते हैं फोटो अपन करने कि पाद उसको सेलेक कैसे करना है दोफ्तो दू जो हम देखेंगे फोटो संब करने फोटो रञास को चेंज पर सकते हैं जैसे लास्त आम ने देखाता कि या फोटो को सिलेक कैसे गया सिलेक करने के पाद उसका ब्यूंड हम कैसे सेट करेंगे तो स्टाट करते हैं एड़फ वोटोरशोप 7.0 यहां पर आपके सामने पूरी Photoshop के आपको स्क्रीन दिख लिए और फोटो उपन करने के लिए हम यहां पर डबल क्लिक करते हैं जैसे आप डबल क्लिक करते हो तो आपके सामने एक My Computer में जैसे आपको फोटोस जहां पर भी हो पहुत हो, Computer में ने, Desktop पे हो, Library में जैके पिचर्श में set किए हो तो जहां पर आपको फोटोस होंगे वहां सापको एक फोटोस सिलेक करना होगा तो Computer में जाके हमारे पास D-ReV में एक photos folder है उसको पन करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं, बहुत चारे फोटोज आपको दिख रहे हैं तो इसमें हम एक सिंगल फोटो कोई भी एक सिलेक कर लेते हैं जिससे यह सिंगल फोटो मैंने सिलेक्ट किया, यहां पर फोटो उपन हो गया अब फोटो जो सिलेक्ट करना है, जिससे कि हमने यह फोटो यहां पर देख सकता है फोटो तो इसको कैसे सिलेक्ट करेंगे और इसको बैकडाउन उसका चेंज कैसे करेंगे सबसे पहले फोटो को आप मैक्सिमाज कर लिजें उसका आपको इसमें यूज़ करना है पैन टूल अब जिससे पूरा परफेक्टली सेलेक्ट करते हैं वह देखें तो यहां पर हमाने पास टूल में है पैन टूल अब अगर दोस्तों इस फोटो को अगर आपको जूम करना है तो आपको कीबोड पर शॉटकट की दबान यह प्रेस करने कंट्रोल एंड प्लस अब फोटो का आप जूम करना चाहते हूं तो आपको कंट्रोल के साथ प्लस प्रेस करना है जब आप फोटो को जूम आउट करो जूम इन करो तो आपको कंट्रोल के साथ प्लस प्रेस करना हूं लेकिन जब वह फोटो को आप जूम आउट करना चाहते हूं तो Ctrl के साथ भी अम लोगे किंगे कैसे होता है अब यहां पे Ctrl प्लस कर नहीं को गोड़ तो मैं जुम कर सकता हूं और Ctrl मिनस करनका फोटो जुम है और इसमें भी हमारे पास Jake दुल मिना लेजाब का फ्पैस ब्रेस करनेक और यहां पर कर्स रखकर दूम कर रहा है तो स्पेस से मैं अप्डाउन सेट कर सकता हूं लेकिन जैसे स्पेस चुड़ूंगा वह नॉर्मल हो जाता है हम यहां पर सिलेक करेंगे जयू पर फर्श पॉइंट आपर क्लिक किया उपर के दरफ क्लिक करते जाते हैं जहां पर भी अगर आपको गुलत रिखता आपको CTRL Z करते हैं जिसे देखें सब्सक्राइब करते हैं अगर आपको अब्जेक्ट उपर का देख रहे हैं जो फोटो है उपर की तरफ तो स्पेस प्रेस किज़के को फोटो को मुव करिजिए फोट बाद में पर पेंटूल फोट करेगा पैंटूल ही एक ऐसा सेलेक्षन है जो इसे स्पेस कर रहाएं तो हैंट लुमेंट साथ में देख रहा है एशसी सबसे आप पॉइंट году पॉइंट करते ज़ाएं उसी सबसे फोटो पूरा सिलेक्ट हो रहा है कि इस से में देखे ज्याय कम बहुत नजदिक नजदिक पॉइंट ले रहा है कि वह से लिड धाउगी इससे पर्फेक्ट तफे ल्ग नियुक्ट अपको देगा पॉइंट टू पॉइंट सेक्ट करते जाएंगे स्पेस के साथ नीचे के तरफ अब जैसे आप यहां पर देख रहे हैं मेरा सेलेक्शन बाहर की तरफ की की इसका है पॉटो में जो मॉडल है उसका हैंड भी बाहर की तरफ है तो आपको बाहर से भी सेलेक्शन करना है तो यहां से जैसे आप सेलेक्ट करोगे पॉइंट टू पॉइंट सेलेक्शन करते जाने पूरा जयां से आपने फोटो सेलेक्शन स्टाट केंवार आप आपको क्लूस कंप्लिट करना है जैसे आप यहां से स्पेस मूव करके सैकर सकते हो कि अब इसको थोड़ा जूम माइनस करना है कंट्रोल माइनस लेकिन यह जैसे बीच के पॉर्शन में आप देखोगे इतना गयर को यहां पर दिखा रहा है तो वैसे आपको इसको सेलेक्शन करना होगा अब जैसे आपको फोटो यहां पर सेलेक्ट हो गया आपको प्रेक्स करना है कंट्रोल प्लस एंटर करने से जितना अपने सेलेक्शन के वह पर्फेक्ट सेलेक्शन हो गया अगर आप सिफ एंटर देते तो आपको जितना सेलेक्शन होता है वह निकल जाता है इसके आपको एंटर देना है, तो आपका exact photo यहाँ पर select हो गया, अब हम file में new, new page देंगे control plus n, यहाँ पर जैसे आपने new page दिखेंगे, इसमें size अलग-अलग options दिखाएंगे, जैसे आप उसका page का name देना चाहतो page का name, उसका preset size में आप कौन सी size में page set करोगे, उसकी width and height इंच में आपको set क कर सकते हो, resolution कितनी clear डी तो आपको 300 करना इंच में आपको resolution clear नहीं आएगा, और mode उसका RGB यहाँ पर work करता है, यहाँ पर यहाँ हमारा new page आ गया, अब आपका selection है, mood rule से आपको photo आपको move करना है, mood rule की shortcut की है, यहाँ से photo को direct move कर दो, देखेंगे, लेकिन जो photo आपका है, वह आ आपको छोटा देख रहा है, तो उसके लग को इसको वापस transform, यहाँ जो photo है वो छोटा बड़ा करना हो, तो उसके लग को करना है control plus T, जिसको हम कहते हैं transformation, वह आपको option यहाँ को दिखेगा, एरेट में जाएंगे, transform, जो control T, free transform होता है, आप जिसे control T करो, अब आपको photo यहाँ से, अब एक side से पढ़ा करोगे, तो देखो, height and width में distance gap हो रहा है, तो इसको आपको control T करके, control T करने के बाद आपको है ना, जो चारों इंवल से अब सेट करना हो, तो उसके लग को keyboard से प्रेस करना होगा, अब आपको अब आपको अब आपको इसको बढ़ा करना है, जो चारों एंगल से होगा, तो photo exam, exit आपको smooth लगेगा, और वो perfect यहाँ पर set करना है, लेकिन अब आप यहाँ पर देख रहे है, जब मैंने यहाँ से cut किया, तो यह exit के से मानुम पढ़ा है, कि आपने यहाँ से portion को cut किया हुए, तो यहाँ पर उतना smoothness नहीं दिख रहे है, देखिए, जैसे हम control plus करके देख रहे है, वैसे अगर perfect लग रहा तो ऐसे भी आप रख सकते हो, अगर आपको इसमें थोड़ा smoothness देना है, तो जैसे वह selection तो आपको वापस देए, आपको feather देना होगा, feather की shortcut की है अल्टर कंट्रोल D, feather, जो हमें यापर select पर मिलेगा feather, अल्टर कंट्रोल D, वो feather selection में तो आसपास का selection है, वहाँ से वह थोड़ा smoothness दे देगा, 2, 5, इतना है दीजे, अब आप इसको move कीजे, देखिए, वो थोड़ा smoothness के साथ आपको देखेगा, उसे को वापस control T, जहां जब आपने cutting किया देखिए, देखिए, देख सकते दुनों में difference, जबके इसके पीछे देखो, hair के side cutting दिख रहा है, यहाँ पर इतना smooth हो गया है, लेकिन यहाँ पर layer खास देन रखिए, layer की shortcut की है, F7, तो layer 2 जो है वो second है, और layer 1 जो हमने first लिया, तो layer 1 को अगर delete करना है, यहाँ से delete, और layer 2 को आप control T करके, set कर सकते हो, और background में फिर आपको जो photos रखने हो, या color रखना हो, तो color भी डख सकते हैं, background में हमारे पास दो अलग-अलग color देख रहे हैं, आपको दिखा था हम, अब आपको ने देखिए, यहाँ पर दो color अलग-अलग दिख रहे हैं, first है blue and second है green, लेगिन जो first हमारे है वह foreground color कराता है, देखे, नीचे का जो हो तो green वह background color और पर का foreground color, तो दोनों की shortcut की है, अगर आपको foreground color करना है, तो आपको अलटर के साथ backspace phrase करना होगा, यह shortcutti को ज्यादा जितना आप smooth work करना चाहिए उसके आपको shortcutti इस्तमाल करना होगी, जो foreground color के लिए है, लेगिन अगर आप control plus backspace यूज करते हो, तो वह background के लिए होगा, देखे, जैसे में alter backspace करता हूँ, और control backspace, लेगिन खास ज्यान आपको क्या रखने लेयर में, लेयर में आपका background पे करता होना चाहिए, अगर layer 2 पे होगा तो वह आपका photo हाइड हो जाएगा, Ctrl Z करके आप उस purpose नार्मल कर सकते हो, background पे click करके Ctrl backspace, तो green color, alter backspace, foreground, foreground and background color आप इस तरीके जिस्तमाल कर सकते हो, दोस्तों यह था आपा background selection, जैसे हमने देखा कि कोई भी photo को कैसे हमने select किया, उसको select करने के बाद हमने उसको new page पे कैसे move किया, जब वहां पर थोड़ा smoothness नहीं दिखा तो अब हमने smoothness कैसे किया, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को like कीजिए, comment कीजिए और share जरूर कीजिए, दोस्तों अगर आप new user है और अभी तक अपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है, तो आप subscribe किजिए और subscribe करने का पासने आपको bell icon दिखेगा, bell icon पर जरूर प्रेस किजिए जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो आप अपने YouTube bell notifications पासकते हैं, दन्यवाद